हमारा चैनल जिसका नाम है Kreative Help और आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है all air sorry all water system के बारे में बात करेंगे। हमने हम बाकी एयर सिस्टम एंड वीएवी के बारे में बात कर चुके हैं। इसके अंदर क्या होता है कि all-water system के अंदर हम हीट भी कर सकते हैं और कूल भी कर सकते हैं। इसके अंदर हम क्या करते हैं, central system होता है, जिस भी स्पेस को हमें हीट करना और कूल करना है उसके कंपेयर में हो सकता है कि this system is relatively small compare to the other system, क्योंकि हम इस जो पाइप जो होता है ना इसके अंदर हम इसके अंदर जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो वाटर का लेते हैं। वाटर के, के वजह से हम और कंपेयर टू द अदर इसके अंदर जो साइज होता है थोड़ा स्मॉल होता है, क्योंकि हायर कैपेसिटी वाटर की कैपेसिटी जो हीट गेन की हायर होती है, डेंसिटी, डेंसिटी जो है एयर की हायर होती है, डेंसिटी, डेंसिटी देन एयर। तो यहाँ पे एयर की डेंसिटी और हीट, हीट कैपेसिटी जो वाटर की है हायर होती है। इसके अंदर क्या होता है कि हमें लोअर वॉल्यूम रिक्वायर्ड होती है हीट ट्रांसफर करने के लिए। तो जो all-water heating system जो है हमारा वो क्या करता है कि कहाँ कहाँ हीट डिलीवर करता है, फ्लोर पे, बेस्ड पे, ये इस तरह की वाटर डिलीवरी होती है इसके अंदर। और ये हो सकता है कि माउंटेड सीलिंग हो या प्राइमरी यूज इसका होता है बिल्डिंग को, जो इंटायर बिल्डिंग के अंदर हम एफसीयू के हिसाब से कर लेते हैं। तो आप थोड़ा सा इसमें समझते हैं कि एफसीयू क्या है। एक मिनट, ये पीछे आया। तो एफसीयू जो हम लगाते हैं इसके अंदर एफसीयू के अंदर क्या होता है, ये fan-coil unit होता है जिसके अंदर हीटिंग एंड कूलिंग दोनों फैसिलिटी अवेलेबल होती है। ये एयर को सर्कुलेट करती है, ठीक है, सर्कुलर फैन लगा रहता है प्रॉपर वे में, अभी हम फिगर में बता देंगे। ये वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल कहीं पर भी लगाया सकता है, रूम में भी होता है, एक्सपोज भी होता है, डक्ट से भी इसको कनेक्ट कर लेते हैं एफसीयू को। इसको हम बॉयलर में भी कनेक्ट करते हैं हीटिंग के लिए, ठीक है, और वाटर चिलर में भी कूलिंग प्रोड्यूस करने के लिए जहां पे भी हमें जरूरत होती है। अच्छा, इसका जो टेम्परेचर को हम थर्मोस्टेट से प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि वाटर से अगर वाटर फ्लो होगा उसके हिसाब से हम इसको एडजस्ट कर लेते हैं एफसीयू के बारे में। मेन डिसएडवांटेज क्या है एफसीयू का कि जो वेंटिलेशन एयर जो है वो कहीं ना कहीं इसमें इफेक्ट होती है, जिसको वेंटिलेशन को हम आउटडोर से कनेक्ट करते हैं एफसीयू को, ठीक है। और अदर डिसएडवांटेज क्या है कि इसमें थोड़ा सा नॉइज प्रोड्यूस होता है। हम जल्दी से इसको देख लेते हैं क्योंकि ये पांच मिनट की सीरीज है तो इसमें थोड़ा जल्दी जल्दी देखते हैं हम। तो ये है हमारा बाहर का जो वहां भी हम सप्लाई दे रहे हैं, ये है हमारा, ये डक्ट कनेक्टेड नहीं है, ये ओपन कनेक्टेड ओपन है। तो यहाँ पे क्या है, रिटर्निंग एयर की ओपनिंग है, यहाँ पे एक फिल्टर लगाते हैं, ये एफसीयू में लगा रहता है फिल्टर, ठीक है। यहाँ पे मोटर लगा रहता है, मोटर से फैन हमारा ये घूमता रहता है, ठीक है। फैन घूमने के बाद यहाँ पे हमारा वाटर का वॉल्व होता है, ठीक है। यहाँ से पानी जैसे ठंडा या गर्म जो भी पानी आता है यहाँ से, यहाँ से पानी सर्कुलेट होता है। या ये हमारी फिन लगी रहती है, फिन में क्या होता है हमारा ज़्यादा सरफेस एरिया के लिए लगाते हैं और यहाँ से हमारे जो एयर है वो डिस्चार्ज होके बाहर जाती रहती है। ये पूरा का पूरा एफसीयू का आ, पूरा का पूरा कंस्ट्रक्शन है। तो ये आप मेरी लगभग समझ चुके हैं। अगर आपको ये चैनल पे अगर ये वीडियो समझ में आई हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। और, और इसके अंदर क्या-क्या है कि एफसीयू के बारे में मैंने बता दिया आपको कि इस, जिसके अंदर यहाँ पे हम रिटर्निंग एयर लेते हैं, यहाँ पे फिल्टर होता है, यहाँ पे फैन होता है, फैन के बाद हमारा वॉल्व होता है और ये हमारा डिस्चार्ज होता है। बाकी बहुत सारी यूनिट हम पढ़ चुके हैं इसके अंदर, all air system, variable system, ये सारी आप देख सकते हैं। जो भी आपको नहीं समझ में आया हो ये एंड ऑफ द प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, तो आप जाके वहां से करें। और प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye.